नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण कुमार आप सभी का हमारे YouTube channel First Sight Education पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि आपका जो हरियाणा Gram Sachiv का एग्जाम जो कि जनवरी 2021 में हुआ था उसमें कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे, यानी कि कंप्लीट जो आपका एग्जाम हुआ था उसका हम एनालिसिस करेंगे और उसी के हिसाब से देखेंगे कि अब जो हमारा 26, 27 और 28 दिसंबर को जो एग्जाम होगा उसके लिए हमें क्या पढ़ना चाहिए, हमारी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कौन से सब्जेक्ट को हमें ज़्यादा पढ़ना चाहिए और कौन से सब्जेक्ट को हमें कम पढ़ना चाहिए। तो कंप्लीट डिटेल्स में बात करेंगे आज की क्लास में, इसलिए वीडियो को भाई कंप्लीट जरूर देखें ताकि आपको एग्जाम देने से पता होना चाहिए कि भाई जो पीछे जो एग्जाम में क्या पूछा गया है और उसी के हिसाब से अब हम आगे के एग्जाम की तैयारी करेंगे। कम से कम हम पहले हम वो सब तो पढ़ें जो कि पीछे एग्जाम में पूछा गया है, इसके अलावा नया क्या पढ़ना है उसकी भी बात करेंगे। शुरुआत करते हैं भाई दोस्तों, आज कंप्लीट इसका एनालिसिस लेंगे और फिर आपको बताएंगे कि कौन कौन सी बुक से आप पढ़ें और कहां नोट्स कहां से आपको मिलेंगे, इन सब के बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों, जो कि आपका भाई जनवरी 2021 में जो 10 तारीख का जो पेपर था, 10 जनवरी 2021 का, उसका हमने एनालिसिस किया। इसके अलावा और जो चार शिफ्ट थी सभी का एनालिसिस के बाद हमें पता चला कि भाई जो पंचायती राज है, पंचायती राज के आपके 13 से 14 क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिसके अंदर भाई देखिए बिल्कुल ध्यान से सुनना भाई, जिसके अंदर आपके संविधान से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिसमें आपके कमेटी से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, जर्नल क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, Haryana Panchayati Raj एक्ट 1994, Haryana Panchayati Raj की धाराएं भी पूछी गई हैं, धाराओं में पंचायती राज एक्ट में जो अध्यायों से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसके अलावा जर्नल क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। ये आपका एनालिसिस है भाई पंचायती राज का। अब आपका जो एग्जाम होगा, अब आपका एग्जाम Gram Sachiv patwari और canal patwari का कॉमन एग्जाम होगा। अब इसको हम किस चीज से रिप्लेस करें भाई, जैसे ये 12 से 13 क्वेश्चन अगर अब की बार भी पूछे जाते हैं तो इसकी जगह हम क्या पढ़ेंगे वहां पर भाई देखिए 13 से 14 क्वेश्चन जो हैं ये हरियाणा जीके का भी पार्ट बनते हैं, नेशनल जीके का पार्ट भी बनते हैं, जीएस का भी बनते हैं। अब की बार कोई कहे कि सर कॉमन एग्जाम है पंचायती राज नहीं आएगा, तो पंचायती राज तो भाई आएगा ही आएगा, क्योंकि Gram Sachiv में अगर देखा जाए तो Gram Sachiv जो ग्राम पंचायत का जो कार्यकारी अधिकारी कौन होता है, Gram Sachiv होता है, इसलिए पंचायती राज तो भाई जरूर आना ही आना है भाई आपका। उसमें चाहे आपकी धारा पूछे चाहे कुछ भी पूछे, आप इस टॉपिक को बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे। इसके अलावा आप क्या पढ़ेंगे, भूमि रिकॉर्ड पढ़ेंगे भाई। इसके साथ में अब की बार आप पढ़ेंगे भूमि रिकॉर्ड जो कि पटवारी से रिलेटेड है। इसके साथ में आप नहरों का डाटा पढ़ेंगे जो कि नहरी पटवारी से रिलेटेड है भाई।
अब बात आती है कि सर ये पढ़े कहाँ से? जब हरियाणा पंचायती राज एक्ट 1994 को उठाते हैं तो बहुत बड़ा दिखता है दिखने में, इसलिए सर कहाँ से पढ़ें, जर्नल क्वेश्चन कहाँ से पढ़ें, तो इन सब के बारे में आपको बताते हैं। देखिए भाई, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियो मिल जाएंगी जिसके अंदर 32 क्लास एक है भाई, जो कि 280 धाराओं की है, 8 क्लास एक है, 6 क्लास एक है भाई, ठीक है भाई। तो इन सब क्लास के अंदर क्या दिया हुआ है आपका, हरियाणा पंचायती राज कंप्लीट, भूमि रिकॉर्ड, नहरी पटवारी कंप्लीट पढ़ाया जा चुका है भाई, ठीक है भाई। तो इसलिए इसको भाई जरूर देखें। अगर ये जो स्पेशल सब्जेक्ट है इन सब के अगर आप नोट्स भी चाहते हैं तो triple nine zero two five six seven five seven भाई ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इसके ऊपर कांटेक्ट करें, आपको भाई ये नोट्स मिल जाएंगे। मात्र सत्तर रुपए की पेमेंट के ऊपर आपको ये नोट्स मिल जाते हैं भाई, ठीक है भाई। आप दो से तीन दिन के अंदर कंप्लीट पंचायती राज, भूमि रिकॉर्ड, नहरों का डाटा, जर्नल क्वेश्चन, संविधान से, कमेटी से, कहीं से भी अगर कोई क्वेश्चन आता है तो जनवरी में जो पूछा गया था उन सब का जो कंप्लीट एनालिसिस और अब जो एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है, हिंदी के अंदर नोट्स होंगे भाई, बिल्कुल triple nine zero two five six seven five seven पे कॉन्टैक्ट करें भाई। क्लियर है भाई, एक पॉइंट क्लियर हुआ। अगर ये पंचायती राज के तेरह से चौदह क्वेश्चन में भूमि रिकॉर्ड और नहरों का डाटा ऐड करते हैं, अब की बार ये तेरह से चौदह क्वेश्चन आते हैं तो भाई नोट से बाहर आने की बहुत ही कम उम्मीद है, क्योंकि कंप्लीट लिख चुके हैं। और नीचे अगर नोट्स नहीं लेना चाहते तो उनके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेज है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लासेज मिल जाएंगी चालीस से पचास। इसके अलावा रिवीजन क्लास भी चल रही है, बारह क्लास के अंदर इसको भाई कंप्लीट कराया जाएगा, तीन क्लास हो चुकी है। इसके बाद आ जाओ भाई अगले पॉइंट की तरफ। इसके बाद अगला जो पॉइंट है वो है भाई हरियाणा जीके का। हरियाणा जीके के कितने क्वेश्चन, पच्चीस परसेंट लिखा हुआ है भाई, पच्चीस परसेंट क्वेश्चन पूछे गए हैं, बाईस क्वेश्चन भाई पूछे गए हैं नब्बे क्वेश्चन में से, ठीक है। तो हरियाणा जीके के बाईस क्वेश्चन आएंगे। एक बार हम आपको ये भी बता रहे हैं, एक अब की बार ये भी हो सकता है कि जो ये तेरह से चौदह क्वेश्चन है, ये तेरह से चौदह क्वेश्चन हरियाणा जीके का पार्ट बन सकते हैं भाई अब की बार, क्योंकि देखिए भूमि रिकॉर्ड हरियाणा का है, नहरों का डाटा हरियाणा का है और पंचायती राज का जो एक्ट है वो भी हरियाणा का है, इसलिए ये बाईस क्वेश्चन में से दस क्वेश्चन बच सकते हैं भाई अब की बार, केवल केवल दस क्वेश्चन बच सकते हैं भाई यहाँ पे। अब की बार हरियाणा जीके ज्यादा नहीं पूछी जा सकती, केवल पंचायती राज में इसको घुसा दिया जाएगा या इसको ऐड कर दिया जाएगा, नॉर्मल देसी भाषा में भाई उसके अंदर घुसा दिया हमने, ठीक है भाई। तो हरियाणा जीके क्या है भाई, हरियाणा जीके दस नंबर की हो सकती, तेरह से चौदह, ये टोटल पच्चीस नंबर का आ सकता है अब की बार, ये उम्मीद है। वैसे अब कोई कहेगा सर आपको क्या पता है, hssc वालों को ही नहीं पता, बिल्कुल सही बात है भाई, क्या पता भाई ना भी दे भाई, तो ये तो hssc पे डिपेंड करता है, हम केवल पीछे का जो पेपर है उसका एनालिसिस करेंगे। नेशनल जीके भाई नौ से दस क्वेश्चन भाई बढ़ सकते हैं अब की बार, हरियाणा पुलिस के पेपर को देखते हुए नेशनल जीके 10 से 15 नंबर की हो सकती है भाई, अब की बार इसके अंदर थोड़ा सा इजाफा हो सकता है। हरियाणा जीके कहाँ से पढ़े, एक एकलव्य की बुक आती है, हम वैसे किसी को प्रमोट नहीं करते, लेकिन हमें जो चीज़ अच्छी लगी भाई एकलव्य की बुक है हरियाणा जीके की भाई, तो वो अच्छी है भाई, बहुत अच्छे से उसके अंदर दिया हुआ है, इसलिए हम उसको भाई प्रेफर कर रहे हैं। तो एकलव्य की बुक पढ़े भाई हरियाणा जीके के लिए। पंचायती राज के लिए भाई हमारे नोट्स हो जाएंगे, इसमें आप नोट्स को खरीद लें भाई, जो भी है एक महीना है, एक महीने में कंप्लीट आपको पढ़ सकते हैं, 3 से 4 दिन में ही पढ़ लेंगे नोट्स को। तो नेशनल जीके के लिए कोई भी बुक ले लो भाई मार्केट से, करंट अफेयर के लिए कोई भी बुक ले सकते हैं, कोई प्रेफर नहीं कर रहे भाई हम। कंप्यूटर है भाई, 6 से 7 क्वेश्चन पूछे गए थे भाई, देख लिए भाई। कंप्यूटर के लिए भी क्या करें भाई, ये भी एकलव्य की बुक आती है या फिर लूसेंट की बुक आती है, उससे भी पढ़ सकते हैं। मैथ और रीजनिंग 18 क्वेश्चन आए थे भाई। सबसे बड़ी बात है कि भाई देखिए hssc एक सब्जेक्ट में आपको धोखा देता है हर बार, लेकिन मैथ और रीजनिंग क्या है कि अब यहां से क्या है कि ये आपके जो पक्के नंबर हैं वो यहीं से बन सकते हैं। अगर आप मैथ, इंग्लिश, हिंदी और साइंस, अगर ये 4 सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से कर लेते हैं तो ये सब्जेक्ट आपको धोखा नहीं देंगे भाई। कहने का मतलब ये है कंप्यूटर भाई, ये जो नीचे वाला जो पोर्शन है 5 और 8 13 और 6 19 और 18 37 और 7 44, यानी कि जो ये 45 नंबर है ये आपको धोखा नहीं देंगे भाई। नेशनल जीके, हरियाणा जीके, पंचायती राज, यहाँ पे आपको थोड़ा सा भाई hssc हर बार फेरबदल करता है, यहाँ पे आपको ज्यादा वो सोचने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे 45 का आएगा। अब 45 में ये पंचायती राज, भूमि रिकॉर्ड, नहरी पटवारी 20 नंबर का भी हो सकता है भाई, 15 का भी हो सकता है, 10 का भी हो सकता है, 5 का भी हो सकता है, ये hssc पे डिपेंड करता है। ये कंप्लीट एनालिसिस हमें बताना था जो हमने बता दिया। इस तरीके से आपको तैयारी करना है। साइंस के 5 क्वेश्चन कोई पूछेगा साइंस का एडवांस था, बिल्कुल एडवांस था भाई, बिल्कुल ही ऐसे न्यूमेरिकल पूछे गए थे कि भाई किसी को समझ में नहीं आए होंगे। आप बता देते फिजिक्स के न्यूमेरिकल भाई, अगर फिजिक्स के न्यूमेरिकल की भी पीडीएफ चाहते हैं जो प्रीवियस ईयर है, प्रीवियस ईयर के सॉल्यूशन चाहते हैं तो ये कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है 999 0256 757 भाई। इसके लिए फिजिक्स के जो क्वेश्चन है केवल केवल फिजिक्स के सॉल्यूशन मिल जाएंगे हरियाणा पुलिस क्लर्क के लिए। तो भाई आप अगर साइंस के स्टूडेंट हैं तभी ले, उसके अलावा ना लें भाई। हिंदी इंग्लिश भाई लूसेंट की बुक से पढ़े हैं, बिल्कुल ठीक है। मैथ और रीजनिंग के लिए कोई भी बुक प्रेफर कर सकते हैं। अर्थमेटिक आता है भाई, अब कहे कि एडवांस, क्योंकि पीछे जो पेपर है उसके हिसाब से अर्थमेटिक आ रहा है भाई, एडवांस की कोई जरूरत नहीं है जहां तक है। कंप्यूटर 6 से 7 क्वेश्चन है, नेशनल जीके पढ़ सकते हैं। पंचायती राज के ऊपर ज्यादा फोकस किया था भाई, क्योंकि पंचायतों का काम है। पटवारी भी पंचायतों के ऊपर, पंचायतों के बीच में काम करता है, नहरी पटवारी भी पंचायतों के बीच में काम करता है, ग्राम सचिव भी वहीं पर काम करता है। तो ये पंचायत जो वर्ड है आपके ग्राम सचिव के लिए एक रीढ़ की हड्डी साबित होगा। देख लेना भाई, पेपर आएगा या रिकॉर्ड कर लेना। वैसे hssc।
अपनी तरफ से सबको भाई फेल कर देता है, जो बात बताता है उसको भाई बिल्कुल नेग्लेक्ट कर देता है। लेकिन उम्मीद हम यही कर सकते हैं, वही है ना कि भाई एक बार हम सोचे कि भाई क्या आएगा, फिर कह दे कि कुछ नहीं आएगा, फिर आखिर में करना क्या, आखिर में पढ़ना तो वही है जो भी दे रखा है, ठीक है। तो पढ़ के जरूर जाए भाई पंचायती राज, हमारी उम्मीद है कि बहुत अच्छा यहाँ से आपको स्कोर करने को मिलेगा भाई, ठीक है भाई। तो क्लियर है भाई सब कुछ, तो बता दिया आपको आज को किस तरीके से तैयारी करनी है। अब कोई कहेंगे कि सर कंप्यूटर को भाई एक घंटे पढ़े या दो घंटे पढ़े, देखिए सिलेबस बता दिया है, उसके लिए आप चाहे चार घंटे पढ़े पाँच घंटे पढ़े, अपनी तरफ से पढ़े भाई। लेकिन एक बात बता देते हैं, जो ये स्पेशल सब्जेक्ट जो हम ऊपर बोल रहे हैं, इसको दिन में केवल केवल हो सकता है तो एक घंटे पढ़े भाई। इसके अलावा अपना पूरा दिन इनके ऊपर दें भाई, पूरा दिन इसके ऊपर दें, या या फिर ये कर सकते हैं सुबह छः बजे उठ के भाई पंचायती राज, भूमि रिकॉर्ड और नहरों का डाटा जो भी आपको नोट्स मिलेंगे उनको भाई एक बार देख लें, छः से सात पेज आठ नौ पेज पढ़ लें भाई, और आपका एक घंटे के अंदर कवर करें। इसके अलावा पूरा दिन आप पूरे इस सिलेबस को देंगे नीचे वाले को भाई, ठीक है भाई, क्लियर है भाई। ये नहीं कि भाई पूरे दिन पंचायती राज पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक महीना बचा है, बहुत अच्छी स्ट्रेटजी के साथ आप तैयारी कर सकते हैं, ग्राम सचिव पटवारी और canal patwari की जॉब पा सकते हैं, जो कि चौबीस सौ पोस्ट है, ठीक है। तो अपनी तैयारी करते रहें भाई। चैनल के ऊपर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और video को लाइक, और इसके अलावा नीचे जितनी भी जो video दी गई है उनको भाई देखें भाई, उससे एनालिसिस करें, नोट्स का भी एनालिसिस करें, किस प्रकार के नोट्स हैं, ठीक है। एंड रिटर्न नोट्स होंगे भाई, पीडीएफ मिलेगी नोट्स की, ठीक है, क्लियर है भाई। चलो भाई नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। अच्छा एक बात और है भाई, Cooperative Society, Cooperative Society के जो नोट्स हैं वो एक दिसंबर को मिलेंगे भाई, सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर के लिए भाई। तो उसके लिए भी भाई आप कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है भाई। चलो भाई नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।